केंदरी मंत्री जोतिरारी सिंदिया ने इंदौर में 18 किलो मीटर की जन आशिरवाद यात्रा के आखरी दिन कहा कि मैं अपने आपको भागेशाली समझता हूँ कि इंदौर जैसी एतिहासिक नगरी को नमन करने का मौका मिला एक सामाजिक दोरा है और कायरकरताओं के साथ ही जनता का आशिरवाद ग्रहन करने का दोरा है उन्होंने 2023 के चुनाओं के लिए मुख्य मंत्री शिवरासिम चिवहान को बड़ा चेहरा बताया है केंद्री मंत्री जियोत्रारी सिंधिया ने कहा कि प्रधार मंत्री नरेन बोधनी ने सभी केंद्री मंत्रियों को आदेश दिये थे कि वह अपने शेत्रों में जन आशिरवाद यात्रा निकाल कर जनता की समस्या को जाने और उसका समाधान करे संसर्द में विपक्षी दलों के हंगामे को लेकर सिंध्या ने का कि यह अब तक संसरी इहास में निंदनी है किस तरीके से विपक्षी दलों ने प्रजातांत्री प्रक्रिया का अगला घोटने की कोशिश की है पूरे देश ने देखा है जब प्रधार मंतिर नर्यमोदी अपने मंत्र मंदल का परिचय देने की कोशिश कर रहे थे तो विपक्षी दलों ने हंगामा किया सेकेटरी जनरल की टेवल पर नंगा नाच किया गया वही नार्यबाजी का रूल भूप को उठा कर डास की तरफ फेगा गया उन्होंने कहा कि विपक्ष ने प्रजातंत के मंदिर को खंडित करने की कोशिश की है और यह पूरे देश ने देखा है करोण उपे के कार या प्रगती पर है नया टर्मनल भवत 10,000 वर्ग मीटर का बढ़ रहा है नया एटीसी बन रहा है नया फायर सेशन बन रहा है और रणवे लेंग हम 2000 मीटर से बढ़ा कर 2750 मीटर कर रहे हैं ताकि वहाँ भी एटी आर से बड़े प्लें लैंड कर पाएं वैसे ही ग्वालियर के लिए विस्तारी करण के लिए हम विचार कर रहे हैं एक नया एरपॉर्ट टर्मनल बने एक नया एर कारगो टर्मनल की योजना बने और इसी के साथ खजराव में भी जो पाचवा एरपॉर्ट हमारा हवाई अटा है 110 करोड उपए की योजना एक नई टर्मनल बिल्डिंग की सौंद्री करण के लिए और 30 करोड उपए नया एटी सी टावर के लिए कार्यप प्रगती पर है 12 हमारे अरुसूचित जाती के मंत्री है ये नक्षा विपक्ष नहीं चाता था कि देश की जत्ता के समख्ष हो और इसी के साथ साथ जो विपक्ष की निंदी निया हरकत रही संसद में इद्मार जहां सेकेर्टरी जेनरल के टेबल पर नंगा नाच किया गया नारे बाजी की गई नियम के किताब उठाकर खाली आसत के तरफ ठेका गया प्रजात तंत्र के मंदिर को खंडित करने की कोशिश की गई इन दोनों घटना क्रप के आधार पर हमने पार्टी के शीश नित्रत ने इनिन्डे लिया कि अगर संसल में इस तरीके का व्यवार है तो हम जंता के समक्ष जाएंगे आज मेरे जन आशिर्वाद यात्रा का तीसरा दिवस है हमने करीब करीब पांच जिलों को कवर करके आज इन्डौर की बारी है और इन्डौर के साथ एक आत्मेता का संबन्द मेरा सदेव रहा है चाहे मैं सांसद रहा हूँ, मंत्री रहा हूँ जिस तरीके कि भी जंसेवा के पर्थ पर मुझे मिला है सदेव इत्वर की विकास प्रगती के लिए समर्पित में रहा हूँ चाहे आज सड़कों की बात हो भव्या अंच राश्ट्र क्रिकेट की स्टेडियम की बात हो अनेक ट्रेडों की बात हो मेरे सांसल होने के कारेकाल में केत्र सरकार के मंत्री होने के कारेकाल में कई सारे ट्रेट ताई के साथ मिलकर हमने इंदौर के लिए दिलवाई दू सिंधिया ने मध्यपदेश में विमान सेवा के विस्तार को लेकर भी बात की उन्होंने कहा कि पूरे प्रदेश में सरसठ नई फ्लाइट शुरू होंगी इंदौर भोपाल गौालियर में विमान तल को अरत्याधुन किया जाएगा महगाई के मुद्दे पर जोतिरादी सिंधिया ने कहा कि यह केवल भारत का मुद्दा नहीं है यह विश्य व्यापि मुद्दा है पूरा विश्य आर्थिक संकट से गुजर रहा है और इसी के आधार पर महगाई पूरे विश्य में देखने को मिल रही है हमें महगाई और आर्थिक प्रदेश के बीच में संयम बनाना होगा पैट्रोल डीजल के मामले में उन्होंने कहा कि अंताराश्ट्रिय बाजार में पैट्रोल डीजल की कीमिते 300 प्रतिशत बढ़ गई है जो महगाई का मुद्दा है करोना के वातावर्ण में यह भारत व्यापक मुद्दा नहीं है यह विश्व व्यापक मुद्दा है करोना के वातावर्ण में डिमार्ण गटी है विश्व भर में आए गटी है विश्व भर में और विश्व भर में आर्थिक शेत्र में श्रिंकिज हुआ है उसी के आधार पर मेंगाई अपना सिर उठारा है पूरे विश्व भर और उसी का प्रभाव भारत में भी हमें देखने को बिला है अब अर्थ शास्त्र का विध्यार्ती होने के नाति सदेव एक टेंशन रहती है और एक बैलन्स सयोग और एक सयम बनाना पड़ता है महिंगाई के बीच में और आर्थिक प्रगती के बीच एक के बिना दूसरा नहीं हो पाता है और जो महिंगाई का मुंता उठाया गया है ये भी मैं समझाना चाहता हूं कि तीन सार पहले नाई वर्ष पहले तेल का दाव विश्व भर में बीस डॉलर प्रती बैरूल होता है आज वो बढ़के साथ डॉलर प्रती बैरूल हो गया है मतलब कि तीन सो प्रतिशत वृत्ती हुई और जिस पार्टी के वज़े से सत्तर साल में भारत आज भी पिच्यासी प्रतिशत अपना तेल का आयात करता है मतलब हम आत्म निर्वर आज तक नहीं हुए तेल में सिंधिया ने कहा कि मुख्य मंत्री शिवराज सिंग चौहान राद दिन अपने सेहत की परवार न करते हुए लगातार मध्यवदेश के विकास के लिए काम कर रहे हैं कोरोना काल में या हाली में आई बाड में उन्होंने लोगों की मदद की है उन्होंने कहा कि बाड की चपेट में गौालियर चंबल संभाग आया है और शिवराज ने राद दिन मेहनत कर लोगों की मदद पहुचाई है जहां तक 2023 की बात है तो चुनाओ मुख्य मंत्री शिवराज सिंग चोहान के नरेतत तुमें ही ला जाएगा मुख्य मंत्री शिवराज सिंग चोहान रात दिन अपने सहथ की परवाद ना करते हुए आप लोग भी अच्छी तरह से वाकित हैं रात दिन मेहनत कर रहे हैं करोना काल में इस बाढ़ के वातावरण में जो गौलियर चंबल संभाग इसकी पूरी चपेट में आया है रात दिन मेहनत कर रहे हैं सरकार का नेट्वित्व कर रहे हैं और जहां तक 2023 की बात है मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहान जी है उनके नेट्वित्व में आपके सामने बैठे हुए एक-एक कार्य करता हम सब मध्यप्रदेश में कार्य कर रहे हैं और मुझे विश्वास है कि नई विकास और प्रगती की उचाईया इस सरकार के तहट मध्यप्रदेश चूपाएगा अफगानिस्तान से भारती नागरिकों को सुरक्षित लाने के सवाल पर केंद्री मंत्री ने कहा कि हम एयर इंडिया की फ्लाइट सुचारू रूप से चला रहे थे और अफगानिस्तान से रेस्क्यू कर भारतियों को वापस लाने के लिए ये फ्लाइट रहिवार तक चली उन्होंने बताया कि सोमबार से कोई भी सिविलियन फ्लाइट काबुल नहीं जा पा रही है ऐसे में सरकार ने ये निर्णे लिया है कि अगर सिविलियन फ्लाइट नहीं जा रही है तो भारती वायू सेना के प्लेन अफगानिस्तान जाएं और हमारे नागरिकों को वापस सुरक्षित लाएं भारती सेना का ग्लोब मास्टर अफगानिस्तान से भारतियों को लेकर भारत मुँचा है जिसमें भारत के राजदूत भी शामिल है उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान से एक-एक भारती को भारत में लाने के प्रयास सरकार कर रही है अब अफगानिस्तान से भारत के नागरिप को वापस लाने का सरकल केत्र सरकार ने लिया है और ये केर में कहने की बात नहीं है करोणाकार में वंदे महारत मिशन के अस्तरगत विश्व का सबसे बड़ा एवैक्यूएशन मूव्मट प्रदापस्ट्री नरेतमोदी जी की सरकार के निष्व भारत ने आयोजित किया वंदे महारत मिशन के तहट एककतर लाख लोगों को हमने वापस भारत लाया अभी साथ हो जाए और पच्पन लाग लोगों को भारत से वापस अपने घ्रह देशों में हमने पहुचा है और वही एक संकर्थ हमारा अफगानिस्तान में हमारे भारते नागरिकों के प्रती है पिछले पूरे हक्ते एर इंडिया की फ्लाइट सुचारू रूप से हम लोग चला रहे थे रेस्क्यू मेशन वापस हमारे लोग को वापस लाने के लिए ये फ्लाइट रवी बार तक चली सोपार को काबोल का एरसपेस नो टांक का नोटिस दिया जाता है NO टांक का नोटिस दिया गया notice to airmen कि air face civilian flight के लिए अब पामद की दे तो अंतराश्य देशों से कोई भी civilian flight काभूर नहीं आ पाए ये निर्ड़े विदेश मंत्राले के द्वारा ली जाएगी हमारी पहली प्रादमिक्ता है कि भारत ये नागरिट को हम वापस आए और जैसे मैंने आपको मज़ित बताया कि ये प्रयास निर्ड़तर है जब कर आखरी भारत ये नागरिट को हम वापस न लाए और जिनकी वैलेट इंडियन वीजा हो उनको भी हम लोग लाने में सक्षब हो सेगा आपका ब्राइट फ्यूचर बुला रहा है फ्रम एलन्सीट यूनिवर्सिटी प्रवाइड गर्टिकल एक्सपोजर पॉर एंगिनेरिंग मेंजमेंट फामसी, मेडिकल, अग्रिकल्चर साइंस, परमेडिकल, लाओ और वे लुट इन्टी यूट इजूचर लेहरियों से सांस्क्रित एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ ता जोपड़ी से महलों ता ठेलों से मेलों ता पक्दंडियों से सडकों ता गाउं से शेहरों ता व्यापार से उद्योगों ता राज़्डीती से कूटनीती ता दखन न्यूज आपके हद ता आप देख रहे हैं दखन न्यूज